हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। आज हमारी ये psychology की क्लास रहेगी सिक्स। पहले वाली पांच क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। Question number 11, in classical conditioning natural and unlearned reaction to an unconditional stimulus is known as the, तो इसके लिए सही आंसर रहेगा B, unconditioned response. Next question 12, Edward Lee Thorndike gave, तो इनमें से जो दिया गया था थॉर्नडाइक के द्वारा वो रहेगा हमारे पास D, law of exercise. Question number 13, who is the father of genetic epistemology? Correct answer रहेगा 13 के लिए ए, पियाजे। Question number 14, pedagogy is the study of, सही आंसर रहेगा D, teaching methods. Question number 15, as people grow older the dash dash of learning declines, तो कौन सा रहेगा इसमें से? वो रहेगा स्पीड। आपको पता है कि जैसे जैसे व्यक्ति वृद्ध होते हैं वैसे वैसे ही अधिगम के साथ साथ डैश डैश में कमी आती है, तो वो आ जाती है स्पीड में। Question number 16, which from the following should be used to increase correct response and appropriate behavior? According to final answer की सही आंसर दिया गया है इसके लिए D, praise. Next question 17, which from the following should be used to decrease minor inappropriate behavior? Correct answer रहेगा D, ignorance. Question number 18, the field of study concerned with the construction of thoughts processes including remembering, problem solving and decision making is called, तो क्या बोला जाता है इसके लिए? करेक्ट आंसर रहेगा डी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट। खुद पहले भी आंसर सोचा करो तभी आपको बीच में टाइम दिया जाता है। Next question 19, who was the pioneer of classical conditioning? तो आपको सभी पता है, सभी को ही पता है कि उसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा Pavlov.
Question number twenty, learning is a developmental process is stated by. Correct answer रहेगा A, Woodworth. Question number twenty one, famous experiment by Thorndike was done on. तो किसने किया था इस पे? तो इसमें से किया था कैट्स के ऊपर। और कमेंट आए हुए हैं पीछे भी कि आप जो है जैसे भी किसी क्वेश्चन का आंसर बताते हो तो उसके बारे में पूरा बताया करो, मतलब उस टॉपिक के बारे में पूरा बताया करो। तो मैंने ये पहले से ही सोच के रखा है कि यहाँ पे सिर्फ मैं आपको क्वेश्चन क्वेश्चन ही बताऊंगी, जैसे वीडियो बनाऊंगी तो सिर्फ यहाँ पे अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की जो जो आंसर दिए गए होंगे वही बताऊंगी। इसके बाद फिर मैं जब ये सारे क्वेश्चन बोल के ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद मैं टॉपिक्स वाइज आऊँगी। जैसे अब ये वाला है कैट्स वाला रहेगा, डॉग्स वाले आपके पास बहुत सी थ्योरीज रहेंगी, तो उनको मैं फिर अलग से जितने भी अलग अलग टॉपिक हैं साइको के वो सारे वहाँ पे करवाऊंगी। उनके बारे में जितने भी पेपरों में क्वेश्चन आए होंगे वो सारे पूरा पहले टॉपिक करवा दिया करूँगी, फिर उसके बाद पूरा बता दिया करूँगी कि पुराने पेपरों में देखिए ये ये क्वेश्चन आए थे। तो वहाँ पे जैसे मैं अब इस एक्सपेरिमेंट की बात करती हूँ थॉर्नडाइक वाले में, तो वहाँ पे पहले पूरा बताऊँगी कि इसमें क्या क्या है, उसके बाद फिर जो जो क्वेश्चन इस टॉपिक से आए होंगे वो भी नीचे आपको पूरी वीडियो में बताए जाएंगे। तो आप टेंशन मत लेना, यहाँ पे सिर्फ आपको मैं आंसर आंसर ही बताऊंगी, पर ऐसा नहीं है कि मैं आंसर बता के फिर ऐसे ही छोड़ दूंगी। यहाँ पे सिर्फ आप आंसर आंसर कर लो जो जो पेपर हैं, क्योंकि नहीं तो फिर बड़ा लंबा चल पड़ेगा यही काम, तो हमारे टॉपिक नहीं हो पाएंगे। और ये भी पॉसिबल नहीं है कि मैं एक एक टॉपिक, आपको पता है अगर मैं ट्वेंटी क्वेश्चन डेली के कराती हूँ तो ट्वेंटी में से अगर रिपीट भी हो जाते हैं तो एटीन अलग अलग टॉपिक से बनते हैं वो एटीन क्वेश्चन। तो फिर एटीन अगर मैं टॉपिक भी साथ में करवाने लगूँ तब आपको पता है कि फिर वीडियो कितनी लंबी हो जाएगी। उससे अच्छा है कि पहले पेपर कर लेते हैं, यहाँ पर सिंगल आप सिर्फ उसके आंसर आंसर देख लो, बाद में पूरा टॉपिक करवाऊंगी, उसके बारे में जितने भी फैक्ट्स होंगे वो सारे आपको बताए जाएंगे। और प्रीवियस ईयर्स में जितने भी क्वेश्चन उस टॉपिक से आए होंगे, चाहे वो MEDICAL में आए होंगे, चाहे NON-MEDICAL में, चाहे ARTS में, और भी हैं डीएलएड में, जिसमें भी आए होंगे वहाँ पे ऐसे आपको सारे बताऊंगी। और ऊपर लिख भी दूंगी साथ में कि ये वाला जो है वो NON-MEDICAL में आया था या MEDICAL में या ARTS में या किसी भी टेट में जो पुराने पेपर में ये आया हुआ था, तो वहाँ पे आपको पूरी क्लियर हो जाएगी। क्योंकि मेरे पास ज़्यादा नहीं बोलती मैं, तो वन थाउजेंड से ऊपर ही क्वेश्चन है, पर वन थाउजेंड आप रख लो तो फिर एक एक टॉपिक से सात आठ दस दस क्वेश्चन निकलेंगे। और ये जो एक्सपेरिमेंट्स वाले हैं जैसे थॉर्नडाइक वाला है तो यहाँ से तो ज़्यादा क्वेश्चन निकल के आते हैं, तो जब टॉपिक करवाया जाएगा तो वहाँ पे साथ में आपको पूरे पुराने पेपरों से मैं ऐसे ही वहाँ पे आपको सामने दिखाऊंगी, जैसे यहाँ पे ये पूरा पेपर है वहाँ पे भी पूरा टॉपिक क्लियर करवाया जाएगा और उसके बाद ऐसे ही आपको वहाँ पे दिखाया जाएगा और साथ में एक्सप्लेन करके आंसर बताएंगे। ठीक है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी है, यहाँ पे आप सिर्फ आंसर आंसर कर लो।
तो पता नहीं अब मैंने इसका आंसर बोला या नहीं बोला, इसके लिए करेक्ट आंसर रहेगा ए कैट्स, क्योंकि मेरे को बीच में याद आ गई थी मैं तो मैंने बीच में ही बोल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा 22, trial and error principle of learning was developed by. Correct answer रहेगा इसके लिए डी थॉर्नडाइक। तो देखिए अब थॉर्नडाइक वाले क्वेश्चन ही चले हैं, पहले पीछे कैट के बारे में पूछा गया था कि किस पे इसका एक्सपेरिमेंट था, तो फिर इस प्रकार के ही क्वेश्चन आते हैं ज़्यादातर। Question number 23, the author of motivation and personality books is, तो वो रहेगा Maslow. Correct answer C. Next question 24, which of the following is measured by continuous comprehensive evaluation? Correct answer A holistic development. Question number 25, which one is not an element of the intellectual development? Correct answer रहेगा इसमें से tolerance. Question number 26, At the pre-primary stage, reading aloud while writing is given importance. This is based on the dash dash theory of learning. Correct answer B, conditioning. Question number 27. Both the chronological age and the mental age of a pupil is 7 years. He may be classified rate of which category? तो वो रहेगा नॉर्मल इंटेलिजेंसी। इसके लिए एक फार्मूला होता है निकालने के लिए, तो वो भी मैं आपको पूरा टॉपिक वाइज बताऊंगी, क्योंकि इस वाले टॉपिक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं कि कैसे निकालते हैं इसको, तो वो भी आपको जब टॉपिक करवाया जाएगा तो पूरे क्वेश्चन वहाँ पे बता दिए जाएंगे। इसलिए आप बेफिक्र रहिए, इन क्वेश्चनों को तैयार किए कर लीजिए। फिर जब आपकी नोटिफिकेशन आ जाएंगी तब तक हो सकता है हमारे पेपर ख़त्म हो जाएं, क्योंकि डेली के 20 क्वेश्चन हम करते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। तो जब ये ख़त्म होंगे उसके बाद सीधा टॉपिक पे फिर हम चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 28 ये रहेगा, individual learn from his own mistake, this statement is based on which learning theory. शायद ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है इसी सीरीज में। करेक्ट आंसर रहेगा C, trial and error.
Next question 29, dash dash complex is to girl as the dash dash complex is to boys. तो करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए A Electra Oedipus. Correct answer A Electra Oedipus. ये दोनों इसके बीच में आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा 30, humanistic psychologist embraced the idea of that is free will. Video अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी बात कैसी लगी है कि पहले हम इन क्वेश्चंस को पूरा कर लेते हैं, फिर फिर टॉपिक्स वाइज हम चलते हैं। फिर टॉपिक जब करवाया जाएगा तो पूरे जितने भी क्वेश्चन पुराने पेपरों में आए होंगे, चाहे आर्ट, MEDICAL, किसी भी स्ट्रीम के आए होंगे, वो सारे मैं उस टॉपिक के नीचे ऐसे ही आपको सामने दिखाऊंगी और वहाँ से फिर हम सारे क्वेश्चन क्लियर करते हुए चलेंगे। तो आपने मुझे कमेंट करके बता देना है कि क्या ये ठीक रहेगा या नहीं, क्योंकि बीच में अगर चलूँगी मैं ऐसे लेके तो फिर अगर 20 क्वेश्चन होंगे तो 20 ही टॉपिक होंगे और अलग-अलग होंगे, और 20 टॉपिक फिर आप क्या डेली एक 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 करते रहेंगे तो फिर तो ये हमारी वीडियो कभी ख़त्म ही नहीं होगी, क्योंकि काफ़ी बड़ी वीडियो बन जाएगी। तो उससे अच्छा है कि एक बार समझ लेना अच्छे से और वहाँ से फिर आपके माइंड में भी वो अच्छे से बैठ जाएगा। धन्यवाद।